आज हम जिस मूवी को एक्सप्लेन करेंगे, उसका नाम the Autopsy of Jane Doe है। मूवी की शुरुआत होती है और हमें एक घर को दिखाया जाता है, जहाँ पर पुलिस इन्वेस्टिगेशन चल रही होती है, क्योंकि इस घर के सभी लोगों को बहुत बेरहमी से मार दिया गया होता है। सभी के शरीर पर गहरे चोट के निशान मिलते हैं, लेकिन पुलिस को वही एक ऐसी लड़की की बॉडी मिलती है जिसके शरीर पर कोई चोट के निशान नहीं होते। उसका शरीर पूरी तरीके से ठीक होता है। पुलिस को उस लड़की का नाम नहीं पता चलता, इसलिए वो उसे जैन डो नाम दे देते हैं। जैन डो की मौत की वजह का पता लगाने के लिए वो उसकी बॉडी को पोस्टमार्टम के लिए भेज देते हैं। इसके बाद हमें अस्टिन और उसके फादर टॉमी को दिखाया जाता है। इनका प्रोफेशन पोस्टमार्टम करना होता है। ये इस काम को बहुत सालों से कर रहे होते हैं और आज ये एक जली हुई बॉडी का पोस्टमार्टम करते हैं। पोस्टमार्टम के बाद अस्टिन से मिलने उसकी गर्लफ्रेंड एमा आती है। एमा अस्टिन से डेड बॉडी देखने की जिद करने लगती है, जिसकी वजह से अस्टिन को उसे एक डेड बॉडी दिखानी पड़ती है, जिसके पैर पर बेल लगी होती है। एमा डेड बॉडी के पैर पर लगी बेल के बारे में पूछती है, जिस पर टॉम उसे बताते हैं कि पुराने जमाने में लोगों के पास इतनी विकसित तकनीक नहीं हुआ करती थी कि वो पता लगा पाए कि कोई व्यक्ति कोमा में है या उसकी मौत हो चुकी है। और इसी बात को पता लगाने के लिए वो उस व्यक्ति के पैर में बेल बाँध देते थे, ताकि जब वो व्यक्ति कोई हलचल करे तो उसे पता चल जाए कि वो ज़िंदा है। हालाँकि टॉम आज भी उस तकनीक को मानते हैं। इसके बाद अस्टिन एमा के साथ मूवी देखने जाने लगता है, लेकिन तभी वहाँ पर पोस्टमार्टम के लिए एक और नई बॉडी आ जाती है। ये बॉडी जैन डो की होती है। अस्टिन अपने फादर की पोस्टमार्टम में हेल्प करना चाहता था, इसलिए वो एमा के साथ जाने से मना कर देता है। वो एमा को रात को मूवी देखने के लिए कहता है। इसके बाद एमा वहाँ से चली जाती है। अब अस्टिन अपने फादर टॉमी के साथ जैन डो की बॉडी के पोस्टमार्टम की तैयारी करने लगता है। ये जैन डो की बॉडी को देखते हैं, जो पूरी तरीके से ठीक होती है। उस पर कोई भी बाहरी चोट के निशान नहीं होते हैं, लेकिन उसकी आँखों को देखकर ऐसा लगता है कि जैसे उसकी मौत कई साल पहले ही हो चुकी हो। इसके बाद ये देखते हैं कि जैन डो के हाथ और एंकल की हड्डी टूटी हुई होती है, साथ ही उसके जीभ को बहुत ही बुरी तरीके से काट दिया गया होता है और उसका एक दांत भी गायब होता है। ये सब देखने के बाद ये समझ जाते हैं कि शायद जैन डो के साथ किसी तरीके की कोई ज़ोर ज़बरदस्ती की गई होगी, लेकिन पूरी सच्चाई जानने के लिए इन्हें इसके इंटरनल पार्ट्स को देखना होगा। जब ये जैन डो के फेफड़े और दिल को देखते हैं तो वो पूरी तरीके से जला होता है। तभी इन्हें लैब के बाहर से कोई आवाज़ सुनाई देती है। उसे देखने के लिए अस्टिन लैब के बाहर जाता है। तभी उसे उसके पीछे किसी की परछाई दिखाई देती है। वो पास जाकर देखता है तो वहाँ पर कोई नहीं होता है। कुछ देर बाद अस्टिन को उसकी पालतू बिल्ली मरी हुई मिलती है। बिल्ली के मरने से टॉमी बहुत दुखी होते हैं क्योंकि ये उनकी पत्नी की आखिरी निशानी होती है। इसके बाद अस्टिन वापस से लैब में आ जाता है। वो देखता है कि जिस ड्रॉअर में पोस्टमार्टम की हुई बॉडी रखी होती है वो अपने आप ही खुल गया होता है।
अस्टिन दरवाज़ा बंद कर देता है। अब अस्टिन और टॉम फिर से जैन डो की पोस्टमार्टम करने लगते हैं। उन्हें उसके शरीर में से एक फूल मिलता है, जिसके इस्तेमाल से किसी के भी शरीर को पूरी तरह से बेजान किया जा सकता है। तभी ये देखते हैं कि इनका रेडियो अपने आप चलने लगता है। ये सब देखकर अस्टिन को ठीक नहीं लग रहा होता, इसलिए वो टॉमी से जैन डो का पोस्टमार्टम कल करने के लिए कहता है। लेकिन टॉमी अस्टिन की बात से इनकार कर देता है, क्योंकि इन्हें कल ही जैन डो की पोस्टमार्टम रिपोर्ट पुलिस को देनी होती है। इसके बाद हम देखते हैं कि इन्हें जैन डो के पेट में से एक कपड़ा मिलता है, जिसके अंदर उसका दांत होता है। उस कपड़े के ऊपर रोमन भाषा में एक अंक लिखा होता है। पोस्टमार्टम के दौरान इनका रेडियो अपने आप चालू हो जा रहा होता है। जैन डो के पेट को काटने पर इन्हें वही रोमन भाषा में अंक लिखे हुए मिलते हैं, जो कि उसके पेट से मिले कपड़े पर लिखे होते हैं। ये कुछ समझ पाते तभी वो दरवाजे अपने आप खुलने लगते हैं, जिसमें पहले पोस्टमार्टम की हुई बॉडीज रखी हुई होती हैं और इसके बाद लैब की लाइट्स बंद हो जाती हैं। अस्टिन और टॉमी को अंधेरे में कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा होता। तभी ये देखते हैं कि लैब में रखी हुई सारी बॉडीज गायब हो गई होती हैं। इसके बाद ये लैब से बाहर निकल जाते हैं। यहाँ से बाहर निकलने के लिए लिफ्ट के पास जाते हैं, लेकिन लिफ्ट बंद होती है, जिसकी वजह से ये बाहर निकलने के लिए घर के बेसमेंट का दरवाज़ा खोलने की कोशिश करते हैं, लेकिन वो भी नहीं खुलता है, क्योंकि तेज बारिश होने की वजह से उसके ऊपर पेड़ गिर गया होता है। इनके फ़ोन में नेटवर्क भी नहीं आ रहा होता, जिसकी वजह से ये लैंडलाइन का इस्तेमाल करने के लिए रूम में जाते हैं। ये पुलिस से बात करने की कोशिश करते हैं ताकि वो पुलिस से मदद मांग सके, लेकिन इनकी बात पुलिस से नहीं हो पाती। तभी इन्हें दरवाजे पर कोई हलचल सुनाई देती है। एस्टिन दरवाजे के नीचे देखता है तो वो एक डेड बॉडी होती है, जो कि अंदर आने की कोशिश कर रही होती है। ये उसे किसी भी तरीके से अंदर आने से रोकते हैं। अब अस्टिन समझ गया होता है कि इनके साथ जो भी घटनाएँ हो रही हैं, वो जैन डो की बॉडी के पोस्टमार्टम के बाद से शुरू हुई हैं। लेकिन टॉमी अस्टिन की बातों पर विश्वास नहीं करता, क्योंकि उसके लिए जैन डो सिर्फ़ एक डेड बॉडी है। इसके बाद टॉमी अपने हाथ पर लगे कट को धुलने के लिए चला जाता है, जो कि जैन डो की पोस्टमार्टम के समय उसके हाथ पर लग गए थे। लेकिन तभी उसे पर्दे के पीछे किसी की परछाई दिखाई देती है। वो पर्दा हटाता है तो वहाँ पर कोई नहीं होता और तभी उस पर कोई एंटिटी अटैक कर देती है, जिसमें टॉमी बहुत बुरी तरीके से घायल हो जाते हैं। टॉमी अस्टिन को बताते हैं कि जिस एंटिटी ने उस पर अटैक किया, उसकी आँखें बिल्कुल जैन डो की तरह होती हैं। इसके बाद टॉमी अस्टिन की बात पर विश्वास करने लगते हैं कि यहाँ पर जो भी हो रहा है, उसके पीछे की वजह ज़रूर जैन डो ही है। अब ये वापस से लैब की तरफ़ जाने लगते हैं। रूम के बाहर इन्हें एक कपड़ा मिलता है। ये उसी डेड बॉडी का कपड़ा होता है जिसके पैर पर बैल बंधी हुई होती है। यानी जितनी भी पोस्टमार्टम की हुई डेड बॉडीज इनके लैब में थी, अब वो सभी घर में घूम रही होती हैं। इसके बाद ये लैब में वापस पहुँच जाते हैं। वहाँ पर पहुँचने पर ये देखते हैं कि जैन डो की बॉडी अब सड़ने लगी होती है, क्योंकि जिस रोमन कपड़े को इन्होंने जैन डो की बॉडी से निकाला होता है, उस कपड़े की वजह से जैन डो की बॉडी अब तक सुरक्षित होती है। टॉमी कहते हैं कि इन्हें जैन डो की बॉडी को जलाने के लिए शमशान ले जाना होगा, लेकिन तभी लैब का दरवाज़ा अपने आप बंद हो जाता है। अस्टिन कुल्हाड़ी से दरवाजे पर छेद कर देता है और तभी ये देखते हैं कि दरवाजे के बाहर डेड बॉडी खड़ी होती है। ये देखकर वो बुरी तरीके से डर गए होते हैं, जिसकी वजह से ये तय करते हैं कि वो जैन डू की बॉडी को यहीं लैब में ही जला देंगे। इसके बाद ये जैन डू की बॉडी को जला देते हैं, लेकिन तभी उसकी बॉडी से निकली आग धीरे धीरे पूरे लैब में फैल जाती है, जिसके बाद लैब में लगी आग को ये बुझाने लगते हैं और कुछ समय बाद आग बुझ जाती है। उसके बाद ये देखते हैं कि जैन डू की बॉडी पूरी तरह से सही सलामत होती है, यानी आग ने जैन डू की बॉडी को जरा सा भी नुकसान नहीं पहुंचाया होता। ये देखकर ये पूरी तरह से घबरा गए होते हैं और तभी टॉमी देखते हैं कि लिफ्ट वापस से चालू हो चुकी होती है, जिसके बाद ये लिफ्ट की तरफ जाने लगते हैं। अस्टिन अपने साथ कुल्हाड़ी भी ले लेता है, लेकिन ये जैसे ही लिफ्ट के पास पहुंचते हैं लिफ्ट वापस से बंद हो जाती है और तभी इनकी नजर एक डेड बॉडी पर पड़ती है जो कि इन्हीं की तरफ आ रही होती है। वो डेड बॉडी इन पर अटैक करती उससे पहले ही लिफ्ट का दरवाजा खुल जाता है और ये लिफ्ट के अंदर चले जाते हैं, लेकिन अभी भी लिफ्ट का दरवाजा बंद नहीं हुआ होता और तभी इनके सामने डेड बॉडी आ जाती है, जिससे बचने के लिए टॉमी उस पर कुल्हाड़ी से अटैक कर देते हैं। लेकिन जब ये लिफ्ट से बाहर आते हैं तो ये देखते हैं कि अस्टिन की गर्लफ्रेंड घायल होती है, यानी जिस कुल्हाड़ी से टॉमी ने डेड बॉडी पर अटैक किया होता है वो कुल्हाड़ी एमा को लग गई होती है, जिसकी वजह से उसकी वहीं मौत हो जाती है। दरअसल अस्टिन ने एमा को रात को बुलाया होता है। एमा की मौत की वजह से अस्टिन पूरी तरह से टूट चुका होता है। कुछ समय लिफ्ट में बिताने के बाद ये समझ जाते हैं कि अगर इन्हें जैन डू को ये सब करने से रोकना है तो इन्हें उसके मौत के पीछे की वजह का पता लगाना होगा। जिसके बाद ये लिफ्ट से बाहर आ जाते हैं और तभी ये एग्जामिनेशन रूम में बहुत धुआं देखते हैं, जिसे देखने के लिए ये वहाँ पर जाते हैं, लेकिन धुएं में इन्हें कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा होता और तभी टॉमी पर एक डेड बॉडी अटैक कर देती है। उसके बाद ये किसी भी तरीके से वहाँ से बाहर आ जाते हैं। इसके बाद ये जैन डू की बॉडी का पोस्टमार्टम करने के लिए वापस से लैब में आ जाते हैं ताकि ये जैन डू की मौत की वजह का पता लगा पाए। अब ये वापस से जैन डू की बॉडी का पोस्टमार्टम करने लगते हैं। उसके दिमाग की जांच करने पर इन्हें पता चलता है कि जैन डू के ब्रेन की सेल्स अभी भी पूरी तरीके से एक्टिव होती हैं, यानी उसके शरीर पर जो कुछ भी इन्होंने किया होता है वो सब उसने महसूस किया होता है। लेकिन जैन डू के जिंदा होने पर टॉमी अभी भी विश्वास नहीं कर पा रहा होता, क्योंकि उसने जैन डू के शरीर के लगभग सारे अंग निकाल दिए होते हैं, उसे जलाया भी होता है। इसके बावजूद किसी के शरीर में जान कैसे हो सकती है, ये एक हैरान कर देने वाली बात होती है। इसके बाद ये उस कपड़े की जांच करते हैं जिस पर रोमन भाषा में कुछ लिखा हुआ होता है। ये वही कपड़ा होता है जो कि इन्हें जॉन डो की बॉडी से मिला होता है। उस कपड़े की जांच करने पर इन्हें पता चलता है कि 1693 में कई लोगों ने मिलकर कई सारी लड़कियों को विच यानी चुड़ैल समझकर उन पर कई सारे एक्सपेरिमेंट किए होते हैं, जिसमें उन लड़कियों की बहुत ही दर्दनाक तरीके से मौत हो जाती है। उनमें से ज्यादातर लड़कियां बेकसूर होती हैं और उन लड़कियों में से एक जैन डू भी होती है और अब वो एक मासूम लड़की से एक विच यानी कि चुड़ैल बन चुकी है और इसलिए अब वो उस दर्द को सभी को देना चाहती है जो कि उसको दिया गया होता है। तभी टॉमी देखते हैं कि जिस एंटिटी ने उस पर अटैक किया होता है उसकी वजह से उसका पूरा लीवर खराब हो गया होता है, जैसा कि जैन डू का लीवर खराब हुआ होता है। अब टॉमी समझ जाते हैं कि इन्होंने उसके शरीर का पोस्टमार्टम किया होता है, इसलिए अब वो इनसे बदला लेना चाहती हैं। इसके बाद टॉमी जैन डू से कहते हैं कि वो उसे मार दे, लेकिन उसके बेटे अस्टिन को छोड़ दें। और ऐसा सुनते ही जैन डू टॉमी के हाथों और एंकल की हड्डी को तोड़ देती है, जैसा कि उसकी हड्डी को तोड़ा गया होता है। टॉमी की हड्डी टूटने से जैन डू की हाथ और एंकल की हड्डी जुड़ जाती है। वो टॉमी की आंखों का रंग भी ले लेती है और अब जैन डू का पूरा शरीर ठीक हो गया होता है। टॉमी अपने जीभ को वैसे ही काटने वाला होता है जैसा कि जैन डू की जीभ को काटा गया होता है, लेकिन टॉमी को इतनी तकलीफ में देखकर अस्टिन टॉमी को मार देता है। अपने डैड की मौत से अस्टिन बहुत दुखी होता है। इसके बाद अस्टिन यहाँ से बाहर निकलने के लिए घर की छत के पास जाता है, लेकिन उसे वहाँ का दरवाजा नहीं खुलता है। तभी वो अपने पीछे टॉमी को देखता है और डर की वजह से अस्टिन नीचे गिर जाता है, जिसकी वजह से उसकी डेथ हो जाती है। अब हमें अगले दिन का सीन दिखाया जाता है। पुलिस टॉमी और एस्टिन की बॉडी को देखकर हैरान होती है। वो उनकी डेथ की वजह को नहीं समझ पा रही होती। इसके बाद हमें जैन डू की बॉडी को दिखाया जाता है। उसकी बॉडी पूरी तरीके से ठीक होती है। अब पुलिस जैन डू की बॉडी को वहाँ से ले जाती है और तभी हमें जैन डू के पैर के टूज को हिलते हुए दिखाया जाता है और इसी के साथ ये मूवी यहीं खत्म हो जाती है। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching.